Hey everyone, welcome back to my YouTube channel PathShala. आज जो poem हम डिस्कस करने जा रहे हैं उसका नाम है O Captain my Captain, जिसे Walt Whitman ने लिखा था और इसे पब्लिश द सैटरडे प्रेस में 1865 को कराया गया था। Walt Whitman का लाइफ पीरियड 1819 से 1892 का था। वो एक अमेरिकन पोइट थे और उन्हें पोइट्री में फादर ऑफ फ्री वर्स भी कहा जाता है। वॉल्ट के नोटेबल वर्क्स थे Leaves of Grass, Song of Myself and I Hear America Singing. O Captain My Captain एक एलिगी poem है जो उन्होंने अमेरिकन प्रेसिडेंट अब्राहम लिंकन की याद में लिखी थी। वोल्ट का life time American civil war के ड्यूरिंग का है। यह poem सेलिब्रेशन, डेथ और जर्नी पर बेस्ड है। Poem का स्पीकर एक सेलर है जो अपने Captain को इन्फॉर्म करता है कि शिप ने जर्नी कंप्लीट कर ली है, पर सक्सेसफुल वॉयेज को एंजॉय करने से पहले Captain की डेथ हो जाती है। Poem की टोन ग्रीफ, पेन और सैडनेस है। तो चलिए poem को स्टेंजा वाइज समझते हैं। स्टेंजा वन में पोइट कहता है कि O Captain my Captain, our fearful trip is done. The ship has weathered every wreck, the prize we sought is won. The port is near, the bells I hear, the people all exulting. While follow eyes the steady keel, the vessel grim and daring. But O heart, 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 O the bleeding drops of red, where on the deck my captain lies, fallen cold and dead. Poem start होती है स्पीकर Captain को एड्रेस कर रहा है और कह रहा है कि उनकी फियरफुल ट्रिप खत्म हो गई है और अब उनकी शिप उस ड्रेडफुल वॉयेज से वापस घर लौट रही है। यहाँ poem में Captain American president Abraham Lincoln है और शिप मेटाफर है अमेरिका का और फियरफुल ट्रिप रेफरेंस कर रही है अमेरिकन सिविल वॉर को जो अब खत्म हो रही है। लोगों को फाइनली victory मिल गई है, जो यूनियन वो चाहते थे वो यूनियन लोगों को मिल गया है। स्पीकर आगे कहता है कि उनका शिप उस फियरफुल जर्नी को खत्म करके वापस आ रहा है। उस शिप ने सब स्ट्रॉम, हार्डशिप्स और स्ट्रगल्स को ब्रेवली फेस किया और सब सिचुएशन में सरवाइव किया और एंड में उन्हें सक्सेस मिली जिसके लिए वो इतने टाइम से लड़ रहे थे। वो शिप अब पोर्ट के पास आ गया है। स्पीकर कह रहा है कि वो चर्च बेल्स की आवाज सुन सकता है। उन्हें सक्सेस के बाद वापस आता देख पीपल उनके अराइवल को सेलिब्रेट कर रहे हैं। शिप को स्टेबल रखने के लिए उसके कील को थ्रो कर दिया गया है और शिप ग्रीम और डेयरिंग लग रहा है। शिप ग्रीम इसलिए लग रहा है क्योंकि वो एक लॉन्ग हार्ड वॉयेज से वापस आ रहा है और इस कारण वो वोन आउट लग रहा है। और वो डेयरिंग इसलिए लग रहा है क्योंकि उसने काफी हार्डशिप्स को फेस किया और अपने मिशन को पूरा किया है।
यहाँ स्टेडी और ग्रीम वर्ड शार्प कॉन्ट्रास्ट है किनारे पर खड़े लोगों के एक्सल्टिंग और सेलिब्रेटिंग मूड का। ये ग्लूम और अनसर्टेनिटी का सेंस लेकर आते हैं, जो यह क्वेश्चन रेज करता है कि क्या कुछ बुरा होने वाला है। स्टेंजा की लास्ट फोर लाइंस में स्पीकर काफी शॉक्ड है। वो शिप पर ब्लड की ड्रॉप्स देखता है, उसके Captain की बॉडी शिप के बोर्ड पर पड़ी हुई है। किनारे पर सभी लोग Captain के welcome की तैयारी कर रहे हैं, उनके मिशन को कंप्लीट करने को सेलिब्रेट करना चाहते हैं, लेकिन Captain यहाँ डेक पर घिरे हुए हैं और उनकी बॉडी लाइफलेस और कोल्ड है और उनका ब्लड शिप के डेक पर फ्लो कर रहा है। स्टेंजा टू में आगे पोइट कहता है कि O Captain, my Captain, rise up and hear the bells, rise up, for you the flag is flung, for you the bugle trills, for you bouquets and ribbon wreaths, for you the shores crowding, for you they call the swaying mass, their eager faces turning. Here, Captain, dear father, this arm beneath your head, it is some dream that on the deck you have fallen cold and dead. यहाँ सेलर यानी हमारी poem का स्पीकर डेड Captain को वापस उठने को कह रहा है और welcome bells को सुनने को कह रहा है। लोग इकट्ठा हो गए हैं अपने Captain को welcome करने के लिए, उनकी victory को सेलिब्रेट करने के लिए। वो Captain के लिए फ्लैग को लहरा रहे हैं और विक्टोरियस म्यूजिक बजा रहे हैं। वो Captain को ग्रैंड welcome करने के लिए बुके लेकर आए हैं जिन पर रिबन्स लगे हुए हैं। क्राउड Captain के लिए चीयर कर रही है, वो उन्हें पुकार रही है और उनके ईगर और एक्साइटेड फेस शो कर रहे हैं कि अब वो अपने Captain को देखने के लिए और वेट नहीं कर सकते। इन लाइंस में लोगों के अंदर Captain के लिए एडमिरेशन, लव और रिस्पेक्ट शो हो रही है। अब स्पीकर Captain के हेड के नीचे अपनी आर्म लगाता है और उन्हें उठाने की ट्राई करता है। स्पीकर Captain को फादर बोलकर एड्रेस करता है। हालांकि Captain रियल में स्पीकर के फादर नहीं है, यहाँ फादर वर्ड एक सिंबॉलिक इमेज को शो करता है। प्रोबेबली Captain ने कोई ऐसी ग्रेट रिस्पॉन्सिबिलिटी को पूरा किया है जिस कारण स्पीकर उन्हें यह रिस्पेक्ट दे रहा है। इवन स्पीकर विश कर रहा है कि यह कोई बुरा ड्रीम हो। वो इस रियलिटी को एक्सेप्ट नहीं कर पा रहा है कि उसके Captain की अब डेथ हो चुकी है और वो उनके सामने डेक पर लाइफलेस और कोल्ड लेटे हुए हैं। स्टेंजा थर्ड में आगे पोइट कहता है कि my Captain does not answer, his lips are pale and still, my father does not feel my arm, he has no pulse, no will. The ship is anchored safe and sound, its voyage closed and done. From fearful trip the victor ship comes in with object won. Exult, O shores, and ring, O bells, but I with mournful tread walk the deck my Captain lies, fallen cold and dead.
Captain speaker की रिपीटेड कॉल्स को आंसर नहीं कर रहे हैं। उनके लिप्स अब पेल और मोशनलेस हैं। उन्हें स्पीकर का हैंड अपने हेड के नीचे भी फील नहीं हो रहा है और उनकी बॉडी में अब कोई पल्स नहीं है और अब उनके अंदर कोई विल नहीं बची है। एक डेड मैन किसी भी कॉल्स को रिस्पॉन्ड नहीं करता है और उसके अंदर कोई फीलिंग्स नहीं होते। लेकिन ये लाइंस यहाँ स्पीकर के अनबियरेबल पेन और ग्रीफ को हाईलाइट कर रही है। Captain की डेथ के बाद स्पीकर काफ़ी पेन में है और यह लोगों के लिए एक ग्रेट लॉस को भी सजेस्ट कर रही है। अब शिप किनारे पर सेफली एंकर्ड कर दिया गया है। उसकी जर्नी पूरी हो गई है। एक लॉन्ग, फियरफुल और चैलेंजिंग जर्नी के बाद शिप विक्ट्री के साथ वापस लौट आया है और उसने अपना मिशन भी पूरा कर लिया। स्पीकर किनारे पर क्राउड को एड्रेस करता है, सेलिब्रेशन करने को कहता है। वो चाहता है कि बेल्स रिंग करे और क्राउड चीयरफुली विक्ट्री को सेलिब्रेट करे, क्योंकि वो शिप की होम कमिंग और मिशन की सक्सेस को सेलिब्रेट कर रहे हैं, जिसके लिए इतने चैलेंजेस और सेक्रीफाइसेस किए गए हैं। और अब जब क्राउड इसे एंजॉय कर रही है, स्पीकर उन्हें ज्वाइन नहीं करता है। वो अकेला शिप पर रुकता है, वो काफ़ी दुखी है और डेक पर जाता है जहाँ उसके बिलव्ड Captain की डेड बॉडी है। तो चलिए poem की themes की बात कर लेते हैं। poem में फर्स्ट थीम है victory and loss. Poem O Captain My Captain celebrate करती है अमेरिकन सिविल वॉर के एंड को। स्टिल यह एक एलिगी भी है प्रेसिडेंट अब्राहम लिंकन की डेथ पर। victory और लॉस poem में क्लोजली इंटरट्वीन्ड है। whitman की poem शो कर रही है वो पेन और लॉस का ट्रोमा जो वॉर में लोगों ने फेस किया है। यह poem ट्रंप और पेन को सेलिब्रेट करती है। एट फर्स्ट ऐसा लगता है कि poem सिविल वॉर में यूनियन की विक्ट्री को सेलिब्रेट कर रही है। स्पीकर प्रेसिडेंट लिंकन को कॉन्ग्रेचुलेट कर रहे हैं कि उन्होंने शिप यानी अमेरिका को इस हार्ड टाइम में गाइड किया और फाइनली इस विक्ट्री को हासिल किया। लेकिन इस ट्रंप की खुशी के बीच में ही स्पीकर को शॉकिंग न्यूज मिलती है। poem के हर स्टैंजा में स्पीकर प्रेसिडेंट को एड्रेस करता है, जो यह शो कर रहा है कि यह सब सेलिब्रेशन, यह सब जॉय Captain के लिए था, पर अब वो इस सब को सेलिब्रेट करने के लिए उनके साथ नहीं है। उनकी लाइफलेस और कोल्ड बॉडी शिप के डेक पर है और उनका ब्लड शिप के फ्लोर पर फ्लो कर रहा है। poem की सेकंड थीम है ग्रीफ एंड आइसोलेशन।
Poem का हर स्टैंजा पब्लिक सेलिब्रेशन और प्राइवेट ग्रीफ में कंट्रास्ट शो कर रहा है। यह poem आउटवर्ड इमोशनल एक्सप्रेशन और इंटरनल इमोशनल एक्सपीरियंस के बीच टेंशन को शो कर रही है। स्पीकर को अपने पर्सनल ग्रीफ को हैंडल करना है। Whitman सजेस्ट करते हैं कि किसी लव्ड वन के जाने का डीप ग्रीफ एक आइसोलेटिंग फोर्स हो सकता है जो लॉस को और पेनफुल बना देता है। Poem के टाइटल में भी प्राइवेट इमोशन को शो किया गया है। O Captain my Captain में पोइट Captain को माई Captain से रेफर कर रहा है, जो इंफेसाइज कर रहा है पोइट के प्रेसिडेंट के साथ पर्सनल कनेक्शंस को। शिप के victory के बाद वापस आने पर लोग हार्बर पर वेट कर रहे हैं सेलिब्रेशंस करने के लिए, लेकिन on the other hand speaker pain में है, वो Captain की डेथ के लॉस को डीपली फील कर रहा है और खुद को आइसोलेट फील कर रहा है। और इसी के साथ हमारी poem खत्म हो जाती है। So thank you guys, that's it for today. Please don't forget to like, share and comment on the video and subscribe my channel.